राधे कृष्ण, कैसे हो आप? आशा करती हूँ आप स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। स्वागत है आपका मेरे चैनल Sanjana The Blogger में। आज मैं जो रेसिपी matar paneer की आपके लिए लेकर के आई हूँ, उसमें ना तो मैंने टमाटर का यूज़ किया है और ना ही किसी क्रीम का। फिर भी देखिए बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार हुई है। आप एक बार बना करके ज़रूर देखें, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए चलते हैं। ये लिए मैंने थोड़े खड़े मसाले, long ilayachi, kalimirch, sabut tejpat और ये मैंने प्याज कट करके रखी थी, ये अदरक लहसुन का पेस्ट और ये लिया है मैंने थोड़ा सा दही। दही को अच्छी तरह से फेंट लें। इस तरह से दही को मैंने फेंट लिया है। दही फेंटने के बाद हमारे इसको उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मैंने हल्दी पाउडर डाला है। अब इसमें थोड़ा सा धनिया पाउडर डालें, डेढ़ चम्मच तकरीबन। अब इसमें डालें थोड़ी सी lal mirch। इसको अच्छी तरह से सबको मिक्स कर लें। ये देखिए इस तरह से इसका कलर आएगा कुछ मिक्स होकर के। अब मैंने गैस पर रखी है कढ़ाई, उसमें ऑयल गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी जीरा। जीरा जब चटक जाए उसके बाद मैं इसमें डालें खड़े मसाले। ये खड़े मसाला डाल दिए। अब मैंने डाल दी इसमें प्याज। इसको अच्छी तरह से भूनें। प्याज और इसको अच्छी तरह से भून लें। अगर प्याज कच्ची रह जाएगी तो फिर टेस्ट नहीं आएगा सब्जी में, सब्जी का सारा टेस्ट ख़राब हो जाएगा। ये मैंने जो पेस्ट बना करके तैयार किया था वो पेस्ट डाल दिया है। इस तरह से इसको मिक्स करें। इसको आप धीमी आग पर भूनते रहें, इस तरह से ना छोड़ें। अगर इस तरह वैसे छोड़ देंगे, नहीं चलाएंगे इसको, तो ये नीचे लग सकता है मसाला। आप इसको, ये मैंने कश्मीरी मिर्च डाल दी है। इस तरह से भूनते रहें जब तक भूनें जब तक कि तेल अलग और मसाला अलग ना हो जाए। ये मसाला भुनने की यही पहचान है कि तेल अलग हो जाए, मसाला अलग हो जाए, तो समझिए भुन चुका है। ये मैंने डाल दिया है नमक। नमक अपने टेस्ट अनुसार डालें आप। ये मैंने मिक्स कर लिया। ये मेरे मसाला देखिए भुन चुका है, आप देख सकते हैं इसमें ऑयल अलग हो चुका है और मसाले अलग हो चुके हैं। ये मैंने दूसरी कढ़ाई में ऑयल गर्म हो करने के लिए रख दिया था। अब मैं इसमें अपने पनीर फ्राई कर लूँगी। ये मेरा पनीर फ्राई हो चुका है। अब जो मैंने मसाला तैयार किया था उसमें मैं मटर डालूँगी। अब डालूँगी जो पनीर फ्राई किया था वो पनीर। इस तरह से इसको सबको अच्छी तरह से मिक्स कर दें। इस तरह से ये देखिए अब मैं इसमें डालूँगी ग्रेवी के लिए थोड़ा सा पानी। ये मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है। अब इसको बॉईल होने दें। ये देखिए बॉईल हो चुका है। ये मेरी सब्ज़ी बन करके तैयार है। ये देखिए इस कितना सुंदर कलर आया है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलना, जिससे कि मैं जो भी वीडियो लेकर के आऊँ सबसे पहले आपको देखने के लिए मिले। Thank you.